हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं कचौड़ी और ये जो कचौड़ी बनेगी ना, ना इसमें आटा को हम गूँथेंगे ना आटा को बेलेंगे। बहुत ही आसान तरीके से कचौड़ी हम बनाने वाले हैं। बहुत ही यूनिक तरीका है इसे बनाने का और बिलीव मानिए बहुत ही हेल्दी है। इसमें हमने मैदा का भी यूज़ नहीं किया ना आटे का यूज़ किया है। तो चलिए वीडियो हम शुरू करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक जार। इस जार में हम क्या करेंगे ना, सबसे पहले हम डालेंगे मसाले। तो यहाँ पे मैं डालूँगी एक चम्मच गोटा धनिया, एक चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पे सौंफ, अचारी सौंफ होती है ना वो मैंने डाली है। दो सूखी लाल मिर्च हम डाल देंगे इस तरह से तोड़ते हुए। अब यहाँ पे मैं डाली दो चम्मच लगभग, यहाँ पे मैंने भुना हुआ चना आता है ना वो मैंने डाला है, रोस्टेड चना वो मैंने डाल दिया विदाउट छिलका का। इसे मैंने फिर से पीस लिया। आप देखिए इस तरह से पीस के हम रेडी कर लेंगे। हमने यहाँ पे भुना हुआ बेसन का यूज़ नहीं करके चने का यूज़ किया है। अब यहाँ पे देखिए मैंने ले लिए चार सीजे हुए आलू। अभी हम स्टफिंग बनाने वाले हैं ना, इसलिए हम मसाला रेडी कर रहे हैं। तो चारों आलू को इस तरह से मैंने मैश कर लिया। ये देखिए अच्छे से आलू को मैश करने के बाद हम क्या करेंगे ना, गैस के पास आ जाएंगे और एक पेन ले लेंगे। इस पेन में मैं डाल दूँगी दो चम्मच सरसों का तेल। अब यहाँ पे मैं डालूँगी पचफोरन जो होता है ना, जिसमें सौंफ है, मेथी है, जीरा है, काला जीरा, ये सब मैंने डाल दिया है। साथ में हम डाल देंगे थोड़ी सी हींग, क्योंकि कचौड़ियाँ बना रहे हैं तो हींग बहुत ज़रूरी है डालना। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगी ना, एक कटी हुई हरी मिर्च और एक टुकड़ा यहाँ पे मैंने डाल दिया अदरक कटा हुआ, और इन सबको अच्छे से हम इस तरह से भून लेंगे। थर्टी सेकेंड के लिए भूनेंगे, ज़्यादा हमें नहीं भूनना इन्हें। अब इसमें हम क्या करेंगे ना, डाल देंगे जो हमने बेसन पीस के रखा था ना बना के मसाला, वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इन्हें हम भून लेंगे। तो देखिए काफ़ी अच्छी से अब भून चुका है। तो क्या करेंगे ना, इस टाइम पे हमने जो आलू को जो मैश करके रखा हुआ था ना, वो आलू इसमें हम डाल देंगे। अब मैं कुछ मसाले डाल रही हूँ। जो मैं यहाँ पे मैंने डाला हल्दी, तो यहाँ पे मैंने हाफ चम्मच हल्दी डाला है। हाफ चम्मच मैंने यहाँ पे नमक डाला है, स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं नमक। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। साथ में यहाँ पे मैंने डाल दिया एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पे चाट मसाला, छोटी चम्मच से डालना है। और एक चम्मच हम यहाँ डाल देंगे अमचूर पाउडर, सब छोटी चम्मच से आप डालिएगा। और इन सब मसालों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये सभी मसालों को मिक्स करते अच्छे से इन्हें हम भून लेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए। हमारा जो स्टफिंग है ना काफ़ी टेस्टी सा बनने वाला है, क्योंकि इसमें हमने काफ़ी चटपटे मसाले डाले हैं। मसाला हमारा भुन चुका है आलू का, तो हम क्या करेंगे ना, थोड़ी सी कटी हुई धनिया की पत्ती डाल देंगे और धनिया की पत्ती को भी अच्छे से मसाले के साथ हम मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हमारी जो स्टफिंग है वो बनके तैयार हो चुकी है। इसे ठंडा होने के लिए हम साइड में रख देंगे। अब फिर से मैंने वही पेन ले लिया है जिसमें मैं डालूँगी दो कप पानी।
अब हम पानी में डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच से मैं नमक डाल रही हूँ और एक चम्मच यहाँ पे हम डाल देंगे तेल। यहाँ पे लगभग वन बाई फोर टीस्पून मैं डाल दूँगी अजवाइन, क्योंकि हम कचौड़ियाँ बना रहे हैं तो पचने में हमारी डाइजेशन में बहुत मदद करेगी। पानी जब हमारा हल्का सा गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे सूजी। जी हाँ फ्रेंड्स, हम सूजी से कचौड़ियाँ बनाने वाले, काफ़ी हेल्दी कचौड़ी बनके तैयार होने वाली है। सूजी को हम क्या करेंगे ना, अच्छे से साथ पानी के साथ मिक्स कर लेंगे चलाते हुए। देखिए मैंने गैस के फ्लेम को लो में रखा हुआ है। याद रहे जब हम सूजी डालें तो गैस का फ्लेम लो में रहना चाहिए, वरना झटपट सूजी क्या करेगी, पानी को पी लेगी और जिससे क्या होगा, हमारी जो सूजी ना वो कड़ी रह जाएगी और वो अच्छी से पक नहीं पाएगी। तो गैस के फ्लेम को लो में रखते हुए हम सूजी को पकाएंगे। तो इस तरह से देखिए हमारी सूजी काफ़ी अच्छी से पक चुकी है और ये गाढ़ी हो चुकी है, डो का शेप ले चुकी है। मैंने पहले भी बोला हम आटे का यूज़ भी नहीं करेंगे, मैदे का यूज़ भी नहीं करेंगे। मैंने इस टाइम पे गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है। अब हम क्या करेंगे ना, इसे ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। जब पाँच मिनट बाद हल्की सी ठंडी हो गई तो इस तरह से इसे हम डो का शेप दे देंगे। ये देखिए हल्का सा मल्हार देते हुए काफ़ी चिकना सा डो हमें मिल चुका है। इसी से हम बनाने वाले हैं कचौड़ियाँ। तब हम क्या करेंगे ना, ये देखिए हमारी जो मसाला है वह काफ़ी ठंडा हो चुका है स्टफिंग। अब इस तरह से हम इसे लड्डू का शेप दे देके एक प्लेट में रख लेंगे। तो इसी तरह से मैं सभी मसाले को स्टफिंग लड्डू का शेप दे के एक प्लेट में रख लूँगी। ये देखिए हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो चुकी है। मैंने इसे लड्डू का शेप दे दिया है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इस तरह से एक, एक डो बॉल ले लेंगे। थोड़ा सा हम इस तरह से इसे बीचों बीच हम स्पेस बना लेंगे और इस तरह से स्टफिंग को रखते हुए हम इसे कचौड़ी का शेप दे देंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं ना, बहुत आसानी से या बिना बेले बिना कुछ किए बहुत आसानी से हमारी जो कचौड़ियाँ भर चुकी हैं। ये देखिए, तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और इसी तरह से मैं दूसरी भी डो रेडी कर लूँगी कचौड़ियों की शेप दे के। तो ये देखिए मैं बीच बीच स्पेस बना रही हूँ, बहुत ईजी है ना। हम कोई भी स्टफिंग वाली रोटियाँ बनाते हैं तो इसी तरह से बनाते हैं। बस इस तरह से बीच में आप स्पेस बना लें और स्टफिंग को रख दें और इस तरह से ऊपर की तरफ आटे को करते हुए कचौड़ियाँ की शेप दे दें। तो इस तरह से देखिए मैंने दूसरी भी रेडी कर ली है और इसी तरह से बाकी जितनी भी कचौड़ियाँ बनेगी मैं सबको इसी तरह से शेप देते हुए रेडी कर लूँगी। तो इस तरह से हमारी कचौड़ियाँ बनके तैयार हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसे फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पे पहले से तेल को गर्म करके रखा हुआ था, इसमें हम कचौड़ियों को डाल देंगे। फिलहाल मैं पाँच पीस डाल रही हूँ इसमें। स्पेस के अनुसार आप अपनी कचौड़ियों को तेल में डालिएगा। अब मैं मीडियम हाई फ्लेम में रखते हुए कचौड़ी को फ्राई कर लूँगी, क्योंकि हमने सूजी को तो अच्छे से पका लिया था, हमारी स्टफिंग भी बहुत अच्छे से पक के तैयार थी, तो इसे हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना। हाई फ्लेम में रखते हुए हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक इसे मैं इसी तरह से चलाती जाऊँगी बीच बीच में और फ्राई कर लूँगी।
तो इस से हमारी कचौड़ी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी बची हुई कचौड़ियों को भी हम फ्राई करके निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी जो बाकी बची हुई कचौड़ी है वो भी तल के तैयार हो चुकी हैं, तो इन्हें भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब टाइम आ चुका है इन्हें हम सर्व करने का, तो इसे एक प्लेट में हम सर्व करेंगे। और मैं आपको तोड़ कर भी दिखाऊंगी अंदर से कितनी परफेक्ट स्टफिंग हुई है और काफ़ी क्रिस्पी बनी है। बाहर से काफ़ी क्रिस्पी, अंदर से मुंह में घुल जाने वाली बनी है, क्योंकि हमने जब स्टफिंग डाला काफ़ी चटपटी सी बनी है और सूजी हमने यूज़ किया इस वजह से काफ़ी क्रिस्पी बनी है। तो ये देखिए स्टफिंग आप देख सकते हैं क्या लाजवाब स्टफिंग बनके तैयार हुई है। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, काफ़ी हेल्दी है। हमने सूजी से इसे बनाया है, ना हमने इसमें मैदे का यूज़ किया ना हमने इसमें आटे का यूज़ किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।